कि दोस्तों मैं हूँ अनुज और आप देख रहे हैं डिजिटल अपतार चैनल और अगर आप मीवाई 11 के मोबाइल में मीवाई 12 का कंट्रोल सेंटर यूज कर रहे हैं तो आपको प्रॉब्लम आ रही होगी कि वह प्रॉपरली वर्क नहीं कर रहा है उसमें बग देखने को मि सब्सक्राइब कीजिए डिजिटल अपतार चैनल को और बैल आइकन को यूज प्रेस कर दीजिए ताकि आपको मिल सके मेरी वीडियो के अपडेट सबसे पहले तो दोस्तों मैं अपने Redmi Note 7 Pro में एक latest AP के यूज कर रहा हूं Mi Control Center की यहां पर मैं आपको इंस्टाल करके दिखाता हूँ इसमें कौन सा वर्जन है तो यह AP के आपको डिजिटल अपतार टेलीग्राम चैनल पर मिल जाएगी और इसका जो वर्जन है 3.5.5 तो इस वर्जन में काफी जो बग हैं वो फिक्स किये गए हैं अभी यहां पर इसे ओपन करके मैं दिखाता हूँ तो जैसे ही आप ओपन कर परमीसे दी हैं और उसी तरह से यहां पर जो next है right वाली परमीसन इसे भी आपको देदेना हैं जैसे ही आप allow कर देंगे उसके बाद next देखिए यह notification वाली permission है इसे भी आपको allow कर देना है तो यहां पर आपकी 4 परमीसन जैसे allow हो जाएगे उसके बाद आपको각 जोल सिम्ट का है वो परमीशन एलाउ करनी है मैनेज कॉल वाला है और यहां पर फिर आप जो है इन परमीशन को रहने दे सकते हैं इन्हें आप छोड़ दीजे उसके बाद आपको यहां पर ऑप्सन मिलता है कि अब आप यह फिर तो केवल नौटिविकेशन को यूज कर सकते हैं यह फिर आप चाहें तो कंट्रोल सेंटर प्लस नौटिविकेशन यूज कर सकते हैं आप डिसाइड कर सकते हैं कि कितना टच एरिया होना चाहिए नौटिविकेशन के लिए और कितना होना चाहिए मी कंट्रोल सेंटर के लिए तो यहां पर मैंने 50% से ज्यादा एरिया रख लिया है आप चाहें तो नौटिविकेशन अगर प्रॉपरली वर्क नहीं कर रही है तो इस वीडियो पूरा देखते रही है मैं आपको बताऊंगा कि किस तरह से आप बैक्ग्राउंड में सॉलेड कलर लगा सकते हैं तो यहां पर जैसे की यह बैटरी वाली एक सर्कुलर बैटरी है यह फिर कनेक्शन स्पीड है इस तरह की परमीशन आप एलाउ कर लेते हैं और भी अच्छा रहेगा मी कट्रोल सेंटर में इसके वाद एक कलर का जो आपसन है उससे क्या है कि यहां पर आपको डिफाल्ट आपसन है इस पर टेप करना है और उसके लाद सॉलिड कलर को स्लेक्ट कर लेना है सॉलिड कलर सесलेक्ट करने के और अपको यह सलडर दिख रह लावा आपको एक यहां पर डाइनमिक कलर का ओप्सन देखने को मिलता है जैसे नौट विकेशन और भी ब्यूटिफुल हो जाएंगे तो यह ओप्सन आप इनवल कर लिजे और एक काम आप कीजिए कि मी कंट्रोल सेंटर के एप को आपको लॉक कर देना है हमेशा यह जब कर देंगे तो यह बैक्ग्राउंड में रहेगा बैक्ग्राउंड में रहने से फायदा यह होगा कि आपका जो मी कंट्रोल सेंटर है प्रोपरली वर्प करता रहेगा एक काम आपको और करना है तो आपको एप इन्फो में जाना है मी कंट्रोल सेंटर की एप इन्फो और ए इतनी वी रेड हो रहे हैं जो परमीशन नहीं दी गई हैं उन सब को आपको ग्रीन कर देना है यह सर्फ परमीशन आपको देने के बाद मी कंट्रोल सेंटर में जो प्रॉब्लम आती है क्रेस हो जाता है कभी काम नहीं करता है कभी नौट्विकेशन ओवरलैप हो रही है यह अगर आपके पास और कोई डिवाइस है और उसमें आप ये सेटिंग्स करके देखिए अगर आपको कुछ भी वेनिफिट मिलता है तो मुझे बताए कमेंट में तो आज के इस वीडियो में दोस्तों बस इतना ही और उमीद करता हूँ कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है तो इस वीडियो को लाइक कर दीजे शेयर कर दीजे और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं कि तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजे क्योंकि मैं आपके लिए इसी तरह के वीडियो लेके आता रहता हूं